Hello there last class में ना हमने एसी वाली जो यूनिट चल रही थी हमारे पास emi वाली, उसमें हमने ट्रांसफार्मर कर लिया था ना। अब हम क्या कर रहे हैं, आगे एसी हमको स्टार्ट करना है अल्टरनेटिंग करंट। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हमारे पास जो एक टॉपिक पढ़ना पड़ेगा हमको, वो क्या है, A.c Generator. ठीक है, A.c Generator से जो रिजल्ट आएगा उसी के बेस पे हम एसी स्टार्ट करते हैं अपना। ठीक है, A.c Generator बिल्कुल थ्योरी वाइज तो बिल्कुल वैसा ही टॉपिक है जैसा टेंथ क्लास में किया था। ठीक है, कुछ भी नया नहीं है, थ्योरी बिल्कुल वैसी की वैसी है इसकी। तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। ठीक है, तो इंट्रोडक्शन में हमारे पास A.c Generator क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये तो इसकी वर्क हो गया कि ये करता क्या है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये हो गया इसका आ, कि ये काम क्या करता है। जैसे मान लो आपके पास आप डैम बनाते हो, तो डैम बना के ऊपर से पानी गिराते हो, पानी गिरता है टरबाइन पर, तो जो ये टरबाइंस होते हैं ये आपके पास A.c Generator के ही हिस्से होते हैं। फिर ये टरबाइन घूमता है, ये मैग्नेटिक फील्ड में रखा होता है, उसकी वजह से करंट बनता है। तो एक्चुअली में आपने पानी की एनर्जी यूज करी है जो कि होती है mechanical energy, potential energy, kinetic energy, है ना। और जो टरबाइन घूमकर जो मैग्नेटिक फील्ड में रखा होता है तो वहां से बनती है आपके पास इलेक्ट्रिक एनर्जी। तो इंट्रोडक्शन में क्या आ गया, ये एक डिवाइस है जो कि मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ठीक है, इसके बाद आपको बताना होता है किसी भी डिवाइस का प्रिंसिपल कि ये किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। तो A.c Generator जो है it works on the principle of electromagnetic induction. ये electromagnetic induction के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। इसके बाद आपको electromagnetic induction बता देना होता क्या है। इससे फर्स्ट पार्ट में हमने यही पढ़ा है कि जब भी किसी कोइल से लिंक मैग्नेटिक फ्लक्स आपके पास चेंज होता है तो उस कोइल के अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, राइट। तो अगर एक तो इसका emi के प्रिंसिपल पे वर्क करता है, it works on the principle of electromagnetic induction. ठीक है, और फिर बाद में आपको electromagnetic induction में बता देना है कि it is the phenomena of inducing an EMF, it is the phenomena of inducing an EMF in a coil due to change in magnetic flux, change in magnetic flux link with it, magnetic flux link with it. ठीक है, ये आपके पास electromagnetic induction, इससे पहला चैप्टर पूरा इसी के ऊपर था, वो पढ़ रखा है हमने, तो आपने वो लिख देना है। ये हो गया इसका प्रिंसिपल। इसके बाद आती है इसकी कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग। तो कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले पार्ट जो इसमें होता है वो होता है हमारे पास आर्मेचर। अब आर्मेचर में क्या होता है, आर्मेचर क्या होता है, ये एक मेटल की आपके पास रेक्टेंगुलर शेप की कोइल होती है जिसके ऊपर कॉपर्स के वायर वुंडेड कर रखे होते हैं। ठीक है, तो आर्मेचर में आप क्या लिखेंगे, it is a metallic frame. ठीक है, it is a metallic frame on which copper wires are wounded, on which copper wires are wounded.
Copper wires insulated to each other, ये कॉपर वायर एक दूसरे से टच नहीं हो रहे होते, मतलब वैसा इलेक्ट्रिकल कोई कॉन्टेक्ट नहीं होता इनमें, ठीक है। Copper wires insulated from each other, इनके ऊपर ऐसा मटेरियल लगा रहता है कि ये दूसरे से इंसुलेटेड होते हैं। तो क्या हो गया आपके पास आर्मेचर किसको बोलते हैं, ये एक मेटालिक फ्रेम है जिसके ऊपर ऊपर के इंसुलेटेड वायर एक दूसरे से वो इस पर वुंड कर रखे होते हैं, इसको क्या बोलते हैं, आर्मेचर, ठीक है। आर्मेचर के बाद जो है हमारे पास क्या आता है, सेकंड जो इसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है, इसको मैं रब कर रहा हूँ, आप उतार लेना, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। तो इसके बाद क्या आता है, जो सेकंड पार्ट आता है हमारे पास वो इसमें होता है आर्मेचर के बाद जो सेकंड पॉइंट होता है हमारे पास वो होती है हमारे पास strong permanent magnets, strong permanent magnets. तो इसको क्या किया जाता है, इसमें आप क्या लिखेंगे कि जो हमने आर्मेचर कॉइल ली थी उसको हम स्ट्रॉन्ग परमानेंट मैग्नेट्स के नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में रखते हैं, ठीक है। आर्मेचर कॉइल को स्ट्रॉन्ग परमानेंट मैग्नेट के नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में रख दिया जाता है। ये हमारे पास आर्मेचर कॉइल नहीं थी, ठीक है। ओके, थर्ड पॉइंट हमारे पास क्या है, जो इसके अंदर रहता है वो हमारे पास क्या होती है, स्प्लिट रिंग्स होती है। ये क्या होती है हमारे पास, स्प्लिट, एक्चुअली में स्प्लिट रिंग नहीं होती हमारे पास, ये होती है कम्यूटेटर रिंग्स, ठीक है, कम्यूटेटर रिंग्स या इनको स्लिप रिंग्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्लिप रिंग्स, ठीक है। तो इनमें इस तरीके से हमारे पास दो रिंग्स लगी रहती है, इस तरीके से एक का वायर एक से कनेक्ट होता है और दूसरे का वायर दूसरे वाले से हमारे पास कनेक्ट होता है, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास इसमें ये कनेक्शन रहता है, एक हिस्सा एक रिंग से जुड़ा होता है, इसको रिंग वन मान नाम दे लो, और दूसरा वाला जो है हमारे पास दूसरे हिस्से से जुड़ा होता है, इसको बोलते हैं, ये जो रिंग्स कहलाती है ये होती है हमारे पास स्लिप रिंग्स, ठीक है, स्लिप रिंग्स। अब क्या होता है, तीसरा जो नेक्स्ट जो पॉइंट है, हमने पहला पार्ट किया आर्मेचर, दूसरा पार्ट जो हमने किया वो कौन सा था हमारे पास, ये था हमारे पास दूसरा स्ट्रॉन्ग परमानेंट मैग्नेट्स का, तीसरा हमारे पास स्लिप रिंग्स का था, चौथा हमारे पास है कार्बन ब्रश, ठीक है, क्या होती है, कार्बन ब्रशेस। तो इसमें हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से कार्बन ब्रश लगी रहती है। कार्बन ब्रश का क्या काम होता है और स्लिप रिंग्स का क्या काम होता है, ये हम वर्किंग में देखेंगे, ठीक है। कार्बन ब्रश का एक्चुअली में काम होता है एक्सटर्नल सर्किट और इंटरनल सर्किट में, एक्सटर्नल सर्किट और इंटरनल सर्किट में करंट का कनेक्शन देना, ठीक है। इंटरनल सर्किट और एक्सटर्नल सर्किट में कनेक्शन देता है, ठीक है। एक्चुअली में इंटरनल सर्किट और एक्सटर्नल सर्किट में सॉफ्ट कॉन्टेक्ट देता है ये, ऐसा आप बोल सकते हो, ठीक है। अब क्या रहता है आपके पास, कार्बन ब्रश से यहाँ पर जाकर इधर आपके पास लोड रेजिस्टेंस होता है, मतलब जो भी चीज आपने उस इलेक्ट्रिसिटी से चलानी है ये वही चीजें लगी रहती हैं, और ये हमारे पास हो गया कनेक्शन पूरा, ठीक है। ये तो हो गया हमारे पास कंस्ट्रक्शन। अब आ जाते हैं हम इसकी वर्किंग पे, ठीक है। वर्किंग में देखिए आपको क्या करना है, वर्किंग में आप यूज करेंगे। देखिए इलेक्ट्रो ये इनका नाम दे लेते हैं, जैसे कि ए बी सी और डी, ठीक है, ए बी सी और डी। इसके पीछे ना एक्चुअली में यहाँ पर एक शाफ्ट लगी रहती है, उस शाफ्ट से टरबाइन जुड़े रहते हैं, ठीक है, उस शाफ्ट से क्या जुड़े रहते हैं आपके पास, टरबाइंस जुड़े रहते हैं। तो ऊपर जैसे पानी आपने गिराया, पानी गिराने से टरबाइन घूमने लगेगी, टरबाइन घूमने लगेगी तो आपके पास पानी गिराया, चाहे हवा डाल ली, चाहे कुछ भी करा, आपके पास टरबाइन है ये। ये टरबाइंस क्या करती है आपके पास, रोटेट करती है। टरबाइन जब रोटेट करेगी तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, कोयल रोटेट करना स्टार्ट हो। ये वर्किंग चल रही है, लिखना आपको अपनी लैंग्वेज में, ठीक है। टरबाइन रोटेट करी, टरबाइन रोटेट करने से कोयल रोटेट करेगी, कोयल रोटेट करेगी तो आप क्या बोलेंगे, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड है नॉर्थ से साउथ की तरफ, है ना, ठीक है। तो एक मैग्नेटिक फील्ड में जो कोयल है ये रोटेट करने लग रही है, मैग्नेटिक फील्ड में कोयल रोटेट करने लग रही है, तो इसकी वजह से क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स जो है उससे लिंक, जो मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक है वो क्या करेगा, चेंज करेगा। अब कोई पूछे क्यों चेंज करेगा, तो मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला होता है बी ए कोस थीटा, क्योंकि ये एंगल बार बार में चेंज हो रहा है इसके घूमने की वजह से, इसलिए मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है। और मैग्नेटिक फ्लक्स जब भी चेंज होगा तो इसके अंदर क्या आएगा, एक ईएमएफ इंड्यूस होगा के पास वर्किंग की। तो वर्किंग में देखिए मैं क्या बता चुका हूँ, ये वीडियो बार बार में पॉज हो जाती है इसलिए करना पड़ रहा है। वर्किंग में मैंने आपको क्या क्या बताया ये समझ लेते हैं जल्दी से। पहले क्या हुआ कि टरबाइन घुमा, ठीक है, टरबाइन रोटेट किया, टरबाइन रोटेट करने की वजह से, ये आपको लैंग्वेज में लिखना है, टरबाइन रोटेट करने की वजह से कोयल घूमी, कोयल रोटेट करी तो मैग्नेटिक फील्ड में कोयल रखी है, मैग्नेटिक फील्ड में कोयल होने की वजह से, ठीक है, मैग्नेटिक फ्लक्स जो होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स जो कि होता है बी ए कोस थीटा, क्योंकि एंगल बार बार में चेंज हो रहा है तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो गया। मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो गया तो क्या होगा, कोयल के अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस होगा, ठीक है। उस ईएमएफ इंड्यूस की डायरेक्शन अगर आपको जाननी है तो इसके लिए रूल होता है हमारे पास फ्लेमिंग राइट हैंड रूल। कौन सा रूल होता है, Fleming right hand rule. Fleming right hand rule क्या बोलता है कि आप क्या कर लो, अपना राइट हैंड लो, ठीक है, राइट हैंड की फर्स्ट फिंगर, मिडल फिंगर और थंब को इस तरीके से अरेंज करो कि वे तीनों एक दूसरे के पर म्यूचुअल परपेंडिकुलर हो। फिर आपको क्या करना है, जो थंब है इसको करना है मोशन ऑफ द कंडक्टर की डायरेक्शन में, कि कंडक्टर किस तरफ मूव करना है उस तरफ करना है, ठीक है। फर्स्ट फिंगर को करना आपने मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, तो मिडल फिंगर जो है ये हमको इंड्यूस करंट की डायरेक्शन देते हैं, ये हमने पढ़ा भी हुआ है, ठीक है। तो अब देखिए, तो यहाँ से हम क्या मान लेते हैं कि जो हमारे पास ये जैसे कोयल थी, ठीक है, कोयल जो थी हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड में रखी हुई थी, इसके नाम दे लिए थे हमने ए बी सी और डी। यहाँ से हमारे पास इसका एक का हिस्सा इससे जुड़ा हुआ था स्लिप रिंग से, और दूसरे वाले का हिस्सा इससे जुड़ा हुआ था। बाकी हमारे पास कार्बन ब्रशेस थी और इससे हमारे पास एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जुड़ा हुआ था जिसमें करंट जाना है, ठीक है। तो इनके आप बोलेंगे कि जैसे ही कोयल घूमना स्टार्ट करती है तो मान लेते हैं लेट कि जो ए बी हिस्सा है वो डाउनवर्ड जा रहा है, ठीक है, ए बी हिस्सा कहाँ जा रहा है, डाउनवर्ड जा रहा है। तो अगर ए बी हिस्सा नीचे जा रहा है तो हम क्या यूज करेंगे, according to Fleming left hand rule, ठीक है, Fleming left hand rule. Fleming left hand rule के लिए आप राइट हैंड लोगे अपना, ठीक है। राइट हैंड की जो फर्स्ट फिंगर है ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, मतलब कि नॉर्थ से साउथ मैग्नेटिक फील्ड जा रहा होगा तो उस डायरेक्शन में कर लोगे, ठीक है, मतलब कि स्क्रीन से राइट की तरफ। ओके, थंब आपको करना है स्क्रीन से अंदर की तरफ। तो यहाँ से हम क्या देखेंगे कि आपके पास थंब को कर लिया मोशन ऑफ द कंडक्टर अंदर की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड उधर, तो जो आपकी बीच वाली फिंगर है वो नीचे की तरफ इशारा करेगी, ठीक है। आपने क्या किया, इस तरफ तो कर दिया अपने के पास फर्स्ट फिंगर, क्योंकि मैग्नेटिक इस तरफ था मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। थंब को किधर करना है, स्क्रीन से इनवर्ड, स्क्रीन से इनवर्ड क्या करना है, थंब को करना है। तो आपकी जो मिडल फिंगर बनेगी वो नीचे की तरफ इशारा करेगी, आप राइट हैंड रूल लगा के देख सकते हैं। तो इसमें करंट कहा जाएगा नीचे की तरफ। ये करंट इधर आता है आपके पास, यहाँ जाता है, इस वाले हिस्से में जाएगा और इस वाले हिस्से से करंट बाहर कंडक्टर में ऐसा गया, तो कंडक्टर चला और ये वापिस करंट इस कोइल से होता हुआ इधर आ जाता है, ठीक है। हमने इस तरीके से करंट देख लिया कि आपके पास जो करंट है वो हमारे पास इस तरीके से बना कि जब ये ए बी हिस्सा डाउनवर्ड जा रहा था तो इसमें करंट इस तरीके से बन गया था हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ से करंट ऐसा हो गया। अब मैं, अब हम बात करेंगे आफ्टर हाफ साइकिल, ठीक है। हाफ साइकिल के बाद क्या हो रहा था, आधे चक्कर बाद क्या होगा कि जो ये ए हिस्सा यहाँ था इस तरफ, ये इस तरफ पहुँच जाएगा, तो बी हिस्सा इधर पहुँच जाएगा, सी इधर पहुँच जाएगा, डी इधर पहुँच जाएगा, ठीक है। जो ये वाली रिंग थी, ये वाला तार फिसलता फिसलता ए वाला तार यहाँ पहुँच जाएगा और जो ये इस वाला तार है ये हमारे पास इस साइड आ जाएगा और ब्रशेज हमारे पास ऐसे ही लगी हुई है और रेजिस्टेंस हमारे पास ऐसे ही लगे हुए हैं, ठीक है। अब कोयल तो लगातार ऐसे ही रोटेट कर रही है, पहले ये हिस्सा नीचे गया था, अब डीसी पार्ट नीचे जाने लगेगा, ठीक है। कोयल तो ऐसे ही रोटेट करती रहेगी, पहले ये भी नीचे जा रहा था, अब ये नीचे जाएगा, ये नीचे जाएगा तो इसमें फिर से फ्लेमिंग राइट हैंड रूल लगाओगे तो अब की बार करंट इसमें नीचे आएगा, करंट इसमें नीचे आएगा तो देखिए बाहर वाले सर्किट में अभी करंट चेक कर दें, इसमें नीचे गया, ये तो आपके पास इस वाली रिंग से जुड़ा था, मतलब कि करंट इसमें पहुँचा है, इसमें गया, इसमें गया और फिर इस रिंग से होता हुआ हमारे पास ऊपर आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से करंट बना। अब आउटर सर्किट में देखो, जो हमने इस वाले में देखा था, इसमें करंट इसमें से होता हुआ आ रहा था, रेजिस्टेंस में जा रहा था और फिर यहाँ इस रिंग से होता हुआ इधर चला जा रहा था। पहले करंट की डायरेक्शन ये थी, अब करंट की डायरेक्शन ये है। तो करंट कैसा प्रोड्यूस हो रहा है, चेंजिंग करंट। करंट कैसा प्रोड्यूस हो रहा है, चेंजिंग करंट। इस चेंजिंग करंट को ही, ऐसा करंट जो लगातार अपनी डायरेक्शन में चेंज कर रहा है टाइम के साथ, ठीक है, ऐसा करंट जो डायरेक्शन चेंज करना है विद चेंज इन टाइम, तो ऐसे करंट को ही अल्टरनेटिंग करंट बोला गया है। तो अल्टरनेटिंग करंट क्या है, ऐसा करंट जो टाइम के साथ अपनी डायरेक्शन चेंज कर ले, ठीक है।
सॉरी, ऐसा करंट जो टाइम के साथ अपनी डायरेक्शन चेंज कर ले, जैसा कि हमने इसमें देखा, उसको क्या बोलते हैं, अल्टरनेटिंग करंट। ठीक है, अब बात आती है जो मेन थी इसकी डेरिवेशन। ठीक है, तो जो ईएमएफ इंड्यूस होता है उसका लेंज लॉ से फॉर्मूला होता है माइनस का D phi by D T. ठीक है, इसके बराबर होता है। ओके, तो E is equal to minus का D by D T of, ठीक है, जो मैग्नेटिक फ्लक्स है इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास बी डॉट ए। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है, एरिया इनटू मैग्नेटिक फील्ड का डॉट प्रोडक्ट। तो D by D T of dot product हटता है तो हमारे पास यहाँ पे कोस थीटा आता है। ठीक है, अब ये थीटा क्या है, जैसे आपके पास ये कोयल थी, इससे आपके पास यहाँ पर एक टरबाइन जुड़ा हुआ था, तो जब ये टरबाइन घूमता है तो आपके पास ये घूमने लग जाता है। तो एंगुलर जो ट्रेस कर रहा है, जो थीटा है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है एक तरीके से इसके घूमने की। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट को आप एंगुलर वेलोसिटी से रिलेट करते हो, displacement is equal to velocity into time. तो थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, ओमेगा टी। तो D by D T B A cos omega T हमारे पास बन गया। तो E is equal to magnetic field constant है, बाहर आ गया, एरिया कोयल का कांस्टेंट है, बाहर आ गया। ठीक है, यहाँ से बचता है D by D T of cos omega T. Cos का डिफरेंशिएशन होता है माइनस का साइन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा B A sine omega T, और एंगल का करते हैं तो एक ओमेगा और आएगा। तो ई एम एफ जो इंड्यूस हो रहा है वो आ गया बी ए ओमेगा इंटू में साइन ओमेगा टी। ये तो एक टर्न का हो गया, ठीक है, एक टर्न का एरिया लिया है। ऐसी ऐसी तो एन नंबर ऑफ टर्न्स है, क्योंकि इसके ऊपर बहुत बार कॉपर को लपेट रखा था। तो जो E M F N turns का होगा इसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो बी ए ओमेगा इंटू में sine omega T. This is the E M F induce. अब देखो नंबर ऑफ टर्न्स कांस्टेंट होती है, मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, एरिया कांस्टेंट है, और उसके घूमने की रफ्तार टरबाइन पे डिपेंड करती है, वो भी कांस्टेंट है। तो इन सबको मैं एक कांस्टेंट ई नोट के बराबर लिख लेता हूँ। तो E is equal to E naught sine omega T, ये अल्टरनेटिंग वोल्टेज का फॉर्मूला है। ये क्या है हमारे पास, अल्टरनेटिंग वोल्टेज। इसका मतलब कभी भी एसी में आपको वोल्टेज को दिखाना हो तो वोल्टेज की इक्वेशन क्या होती है, ये साइन की तरह वेरी कर रहा है। तो करंट क्या होता है, करंट होता है वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, मतलब कि E naught by R into sine omega T. E की वैल्यू रख दी मैंने, ठीक है, E naught by R, E naught भी कांस्टेंट था, आर भी कांस्टेंट था, तो इस सबको हटा के मैं आई नोट लिख सकता हूँ, तो I naught sine omega T. तो इस तरीके से हमने देखा कि एसी करंट या वोल्टेज इस इक्वेशन से डिनोट कर दी जाती है। ई बराबर होता है E naught sine omega T से, और करंट बराबर होता है I naught sine omega T से। तो ये जनरल इक्वेशन हुआ करेगी करंट या वोल्टेज को दिखाने के लिए एसी में। यही जस्ट पढ़ाने के लिए आपको A.c Generator कराया गया है कि हम एसी को कैसे डिनोट किया करेंगे, ठीक है। अब इसमें क्या होता है हमारे पास E is equal to E naught sine omega T, थोड़ा सा और चेंज होता है इसमें, हम यहाँ पे प्लस में फाइन भी दिखा सकते हैं, ठीक है। इस पर मैं बाद में बात करूंगा जब एसी स्टार्ट करूंगा। तो आपको जस्ट ये याद रखना है कि ये इक्वेशन आई कैसे है, ये हमारे पास A.c Generator से आई है, ठीक है। I hope आपको A.c Generator समझ में आया होगा कैसे है। अभी मैं इसमें देख रहा हूँ कि बार बार में वीडियो पॉज हो जा रही है, वीडियो रुक जा रही है, नेटवर्क प्रॉब्लम है, ठीक है। तो मैं इस पे वर्क करूंगा और बाद में देखते हैं कि कैसे क्या होगा ये हमारे पास, ठीक है, ओके।